नमो नारायन मित्रो कैसे हैं आप सब? मुझे उमीद है आप सब ही अच्छे होंगे, सुवस्त होंगे, एबम मज़े में होंगे दोस्तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने बाला हूँ कि आर नाम वाले जातक एबम डबलू नाम वाले जातक यदी साधी करते हैं तो आपको साधी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए मित्रो यदी आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो आपको सुनना चाहिए लेकिन सबसे पहले क्या करना है आपको वीडियो लाइक कर देना है साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना है एबम वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है उसके बाद वीडियो मित्रो आर नाम वाले जयतक एबंडबलू नाम वाले जयतक यदी किसी भी प्रकाड के संबंध में आते हैं तो आप दोनों के बीच में एक शमानता बहुत ज्यादा होती हैं इस नाम के जो जयतक होते हैं वो अपने-अपने जीवन में एक दूसरे के गुनों से, एक दूसरे के रहन सहन से बहुत जयादा प्रभावित होते हैं एबम हमेशा अपने जीबन में एक दूसरे के बिचारों का सम्मान एक दूसरे के दृष्टी कोन का सम्मान बहुत जयादा करते हैं एबम कभी भी अपने जीबन में एक दूसरे की बातों को काटना या एक दूसरे की बातों को अनसुना करना पसंद बिलकुल भी नहीं करते हैं एबम ऐसे समय में आप दोनों के बीच में जो बंधन बनता है वो बहुत जयादा रोमान चक एबम मधूर होता है लेकिन इसके हलाबा यदी आर नाम बालों की बात करें तो आर नाम बाले जो भी जातक होते हैं वो बेहद सांत होते हैं बेहद गंभीर होते हैं एबम हमेशा अपने जीवन में अपने आने वाले शमय के प्रती बेहद आसावादी होते हैं एबम हमेशा अपने जीवन में अपने आने वाले शमय से बहुत जयादा उम्मीद, बहुत जयादा आसा करते हैं लेकिन इसके हलावा यदि डबलू नामबालों की बात करे तो डबलू नामबाले जो भी जातक होते हैं वो बेहद सांत होते हैं, बेहद गंभीर होते हैं, एबम हमेशा अपने जीवन में अपने जीवन साथी के प्रती बेहद समर्पित होते हैं, हमेशा अपने जीवन में अपने जीवन साथी के विचारों को, अपने जीवन साथी के दृष्टी कोन को बहुत जयादा सम्मान, बहुत जयादा महत्तु देते हैं लेकिन इसके हलाबा इस नाम के जो जातक होते है वो सुभाब से बहुत जयादा जिद्दी, बहुत जयादा हठीले होते है एबम हमेशा अपने जीवन में अपने जिद को, अपने हट को बहुत जयादा महत्तु देते है एबम ऐसे समय में आप दोनों के बीच में जो बंधन बनता है उसमें आपसी पड़ेशानी बहुत जयादा होती है मित्रो आर नाम वाले जातक एबम डबलू नाम वाले जातक इन दोनों के बारे में इतनी बातें जानने के बाद यदि हम ये जानना चाहें कि आपको शादी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए मित्रों आप दोनों के बीच में जो बंधन बनेगा वो बहुत जयादा मजबूत रहेगा यदि कि आपको शादी अवश्य करनी चाहिए दोस्तों मुझे उमीद है अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा साथ में इस पेशल दुनिया को आपने सबस्क्राइब कर दिया होगा एवं वीडियो के नीचे में जय हनुमान आप कमेंट अवश्य करते एवं वीडियो हर जगह से यर करते तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद